मोहम्मद Shami को हम सबने मिस किया और मोहम्मद Shami की सक्सेस को हम सबने एंजॉय करा। और अब टाइम है मोहम्मद Shami की वो स्टोरी सुनने का जो बिल्कुल हिडन रह गई थी इस World Cup में। World Cup में आपको मोहम्मद Shami तब दिखे जब हार्दिक पांड्या इंजर्ड हो गए थे, लेकिन क्या आपको ये पता है कि मोहम्मद Shami भी उस टाइम पर इंजर्ड थे और हर दिन Injection लेते थे। जी हाँ, मोहम्मद Shami के एक बंगाल के टीममेट ने जब उनकी स्टोरी बताई तो लोग हैरत अंगेज हो गए और लोग सैल्यूट करने लगे, लोग वाहवाही करने लगे कि यार ये बंदा मतलब जबरदस्त है यार। काफी लोगों ने तो ये भी लिखा कि ये सच्चा देशभक्त है, क्योंकि जब ये पता चला कि हाल, हाल ही में मोहम्मद Shami ने ये बताया था उनकी हील में दिक्कत है, लेकिन जब उस बंदे ने ये बताया, मोहम्मद Shami ने खुद ये बात नहीं बताई, उनके एक टीममेट ने ये बात बताई कि Shami हर मैच में Injection लेते थे, उनके हील में इतनी तकलीफ थी, इतना पेन था कि वो बॉलिंग कराने जाते थे, फ्री होते थे, आते थे मैच से और Injection लेते थे। कहते थे लोग वहां से ड्रेसिंग रूम जाते थे, उनका Injection की तरफ जाते थे, वो डॉक्टर्स की तरफ जाते थे वो, क्योंकि मोहम्मद Shami ने जिस तरह से परफॉर्म करा, लोगों ने सोचा ही नहीं कि मोहम्मद Shami इस चीज से गुजर रहे होंगे। लोगों ने सोचा ही नहीं कि मोहम्मद Shami इंजर्ड हैं, क्योंकि हम आपने जो मोहम्मद Shami की इस World Cup में परफॉर्मेंस देखी, हमें लगा कि ये बंदा पहले क्यों नहीं आया, हम तारीफ के पुल बांध रहे थे। और ऑब्वियस सी बात है, जिस तरह से उन्होंने काम करा, जो उन्होंने रिकॉर्ड्स पर रिकॉर्ड्स बनाए इस World Cup में, वो तारीफ काबिल था, बिल्कुल था। आप अगर देखेंगे एक बार मुड़ के, सबसे ज्यादा फाइव विकेट हॉल मोहम्मद Shami ने ले ली। आप अगर मुड़कर देखेंगे, आप देखेंगे सबसे तेज पचास विकेट लेने वाले खिलाड़ी बन गए, दुनिया में सबसे तेज बन गए। और उसके बाद अगर आप देखेंगे इंडिया में सबसे ज्यादा विकेट लेने, लेने वाले World Cup में वो खिलाड़ी बन गए। और बहुत सारे रिकॉर्ड्स तोड़े, जवागल श्रीनाथ का रिकॉर्ड तोड़ा, जहीर खान का रिकॉर्ड तोड़ा, मिचेल स्टार्क का रिकॉर्ड तोड़ा, और कमाल करते गए, करते गए, करते गए। और टीम को हर मैच में जाकर के वो, वो चीज दिखाई, सबसे ज्यादा सात विकेट ले ली एक मैच में। तो ये, ये वनडे क्रिकेट में आपको आमतौर पर देखने को नहीं मिलता, लेकिन मोहम्मद Shami आते थे और कमाल करके जाते थे। और जब अब इंडिया साउथ अफ्रीका की सीरीज चल रही है सेंचुरियन में, Shami को हमने बहुत मिस किया। लेकिन Shami के बारे जब ये चीज निकल कर आती है कि Shami उस टाइम भी उतना ही इंजर्ड थे, उस टाइम भी वो लगातार Injection ले रहे थे, और क्योंकि वो World Cup था इसीलिए वो खेल रहे थे और गिव अप नहीं कर रहे थे। Shami की एक का एक इंटरव्यू था जहां पर उन्होंने ये बताया था कि अगर कोई और होता तो गिव अप कर देता, इतनी तकलीफ थी मुझे। और हर जगह मैं, हालांकि उन्होंने डिटेल स्टोरी नहीं बताई थी, लेकिन उन्होंने सिर्फ इतना बताया था कि मैं Injection लिया करता था और इतनी तकलीफ थी मुझे कि मैं World Cup खेल रहा था, लेकिन अगर World Cup नहीं होता तो शायद मैं बैठ जाता, और अगर मेरी जगह कोई और होता तो वो नहीं खेल पाता। अब आप सोचिए कि जब आपको ये बिहाइंड the back story पता चलती है कि जी पीछे कुछ ऐसा चल रहा था, बिहाइंड the screen कुछ ऐसा चल रहा था कि सामने तो Shami आपको बिल्कुल फिट और तेज तर्रार गेंदबाज थे, लेकिन पीछे ये क्या, उनको लगातार Injection लेने की जरूरत पड़ रही थी। तो इसी वजह से साउथ अफ्रीका सीरीज में Shami नहीं आए। Shami ने जब एक इंटरव्यू हुआ था उसमें उन्होंने कहा था कि मैं फिट हूं, लेकिन जो हील वाला प्रॉब्लम है ना मेरा, वो बार बार हो जा रहा है। मैं थोड़ा भी अगर भागता हूं तो उसमें इतनी ज्यादा पेन हो जाता है कि मैं उसके बाद दूसरे दिन उसको कंटिन्यू नहीं कर पाता हूं। और टेस्ट क्रिकेट में आपको पांच दिन करना होता है कंटिन्यू। अगर आप गेंदबाजी कर रहे हैं, आपको बीस ओवर, तीस ओवर, चालीस ओवर कितने ही फेंकने पड़ सकते हैं, तो उसके लिए आपका फिट होना उस लेवल पर बहुत जरूरी है, क्योंकि वनडे क्रिकेट में आपको मैक्सिमम दस ओवर फेंकने हैं, लेकिन यहां पर ऐसा केस नहीं होता है। और शायद इसी वजह से Shami ने बता दिया कि वो इंजर्ड है और अपना नाम वापस ले लिया, क्योंकि आपको जो स्क्वाड आया था उसमें Shami का नाम था और हम सोच रहे थे कि एक बार फिर से वो तीन की तिगड़ी दिखेगी और कमाल दिखेगा, लेकिन Shami की गैर मौजूदगी हमें दिखी, हमें खली, और उस वजह से जहां पर शार्दुल ठाकुर और प्रसिद्ध कृष्णा बुरी तरह से फेल हुए, वहां पर सबके मुंह पर यह नाम आया कि अगर मोहम्मद Shami होते तो बेहतर होता। हम उम्मीद करते हैं कि मोहम्मद Shami ये जो अपनी हील इंजरी से जूझ रहे हैं उससे जल्द से जल्द रिकवर कर जाएं और आगे आने वाले T20WorldCup में फिर से अपना कमाल दिखाएं, आगे आने वाली जो सीरीज है इंग्लैंड के खिलाफ उसमें अपना कमाल दिखाएं और एक बार फिर से हमें वो मोहम्मद Shami देखने को मिले जो सबके लिए, जो अपोजिशन के लिए खास करके एक परेशानी का सबब बन जाता है। उम्मीद करते हैं कि मोहम्मद Shami इससे जल्द से जल्द रिकवर करें और आने वाले टेस्ट मैचेस में हम Shami को ज़्यादा मिस ना करें और हमारे गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करें।